नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। और दोस्तों आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे से ही होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको भूत प्रेत बाधा और तांत्रिकों से बचने के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त उपाय बताने वाला हूं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। दोस्तों आप कहीं भी जाएं दुनिया में, चाहे आप रिश्तेदारी में जाएं, चाहे ऑफिस जाएं, कहीं भी जाएं, और सिर्फ आप इस ताबीज़ को धारण करिए और दो चीज़ें अपने साथ रखिए, तो दोस्तों आपको ज़िंदगी में कभी भूत नहीं पकड़ेगा। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे आपके साथ साथ आपके दोस्तों का भी भला हो। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम कहीं रिश्तेदारी में जाते हैं और हमें पता नहीं होता है कि जिस रिश्तेदारी में गए हैं उस घर में जादू टोना है, भूत प्रेत बाधा है, तो हम वहाँ जाएँ तो हम कैसे सुरक्षित रहें। तो दोस्तों आप कहीं भी जाएं, रिश्तेदारी में जाएं, चाहे कहीं भी जाएं, और आप मेरे बताए हुए इस उपाय को करेंगे तो आप हमेशा सुरक्षित रहेंगे, आपको कभी भूत प्रेत नहीं पकड़ेगा। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक ताबीज़ तैयार करना है। वो ताबीज़ आप अपने घर पर ही तैयार कर सकते हैं। वो कैसे करना है आप इसे अच्छी तरह से समझें। दोस्तों आपको एक चांदी का ताबीज़ लेकर के आना है और आपको sahdei ki jad, दोस्तों अगर आप sahdei ki jad को नहीं जानते हैं तो आप पंसारी की दुकान से जाइए और आप वहाँ से ले आइए, वो आपको दे देंगे। sahdei ki jad को ला करके और उसमें लौंग का फूल तोड़ करके और उसमें ताबीज़ में भर लें। दोस्तों sahdei ki jad को पहले आप गंगा जल से धोकर के पवित्र कर लें। उसके बाद में विधि विधान से आप उसकी पूजा करें और पूजा करने के बाद में आप उससे रिक्वेस्ट करें कि आपको हमारी रक्षा करनी है, हम कहीं भी जाएं और हमारे ऊपर भूत प्रेत बाधा ना लगे। तो दोस्तों ऐसी रिक्वेस्ट करके उसका विधि विधान से पूजा करके आप उसे sahdei ki jad को ताबीज़ के अंदर भर लें और उस ताबीज़ में काला धागा डाल करके और आप अपने गले में धारण कर लें, चाहे आप अपनी बाजू में धारण कर लें। आप चाहे रिश्तेदारी में जाएं और चाहे ऑफिस जाएं, कहीं भी जाएं, वहां पर भूत प्रेत बाधा है तो वो आपके ऊपर अटैक नहीं करेगी और आप हमेशा सुरक्षित रहेंगे। और दोस्तों मैं आपको तांत्रिकों से बचने का भी एक बहुत ही ज़बरदस्त उपाय बता रहा हूँ। आप दोस्तों सफ़ेद पत्थर, आप सफ़ेद पत्थर को आपने देखा होगा, सफ़ेद पत्थर अंडाकार आकार का होता है, आप उसे कहीं से प्राप्त कर लें। सफ़ेद शिला पर ही बैठ करके भगवान शिव जी अपनी भक्ति में लीन हुआ करते थे। तो दोस्तों वही सफ़ेद पत्थर भगवान शिव जी का बहुत प्रिय होता है और आप उस पत्थर को कहीं से प्राप्त कर लें।
उस पत्थर को आप अपने घर में रखें, वह पत्थर आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायक होता है। दोस्तों, तांत्रिक अगर कोई भी करके आपके घर में जादू टोना भेजता है तो आपके घर में जादू टोना नहीं चलेगा। और अगर कोई ज़्यादा भयंकर जादू टोना भेजता है, छोटी मोटी परेशानी के लिए दोस्तों छोटा मोटा जादू टोना होता है। जादू टोना तो इतना भयंकर भी होता है कि वह घर में जाते ही जाते मौत कर देता है। तो दोस्तों, अगर ऐसा कोई दुश्मन आपके पीछे पड़ गया है जो कि आपको जान से मारने की कोशिश कर रहा है और जादू टोना भेज रहा है, तो दोस्तों आप उस पत्थर को अपने घर में रखिए। उस पत्थर को घर में रखने से अगर कोई भी तांत्रिक आपके घर में जादू टोना भेजता है, उस वक्त दोस्तों वह पत्थर चटक जाता है, यानी टूट जाता है, तो आपके घर को सुरक्षित कर देता है और आपको भी बचा देता है। और उस जो भी परेशानी है, जो भी भूत बाधा है, जो भी जादू टोना है, वो पत्थर अपने ऊपर ले लेता है। तो दोस्तों आप उस पत्थर को कहीं से प्राप्त कर लें, बिल्कुल सफ़ेद होता है, अंडाकार। आपने देखा होगा कहीं मंदिर में जैसे जाते हैं तो आपको सफ़ेद पत्थर भी दिखाई देते होंगे गोल गोल। तो आप कहीं से एक पत्थर प्राप्त कर लें और उसे अपने घर में रखें। और दोस्तों अपनी सुरक्षा के लिए आप 5 mukhi rudraksha भी अपने साथ रखें। भगवान शंकर जी का रुद्राक्ष बहुत ही प्रिय है और आप उसे अपने पास रखें तो आपको कभी भी bhut pret badha नहीं पकड़ेगी और कोई भी तांत्रिक अगर आपके ऊपर जादू टोना कर रहा है तो उसका कभी भी असर नहीं होगा। तो दोस्तों मैंने जो आपको उपाय बताए बहुत ही बेस्ट हैं और मैं भी इन चीज़ों का प्रयोग करता हूं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।